हेलो दोस्तों, आज हम लोग ENERGY CONSERVATION के सेकेंड चैप्टर को पढ़ेंगे, जिसका नाम है ENERGY CONSERVATION ACT 2001। इस चैप्टर में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोगों को बेसिकली सबसे पहले पढ़ना है एनर्जी मैनेजमेंट का introduction, ENERGY CONSERVATION, energy efficiency and its need, energy efficiency, energy दक्षता और इसकी आवश्यकता क्या है, salient feature of ENERGY CONSERVATION ACT two, दो हज़ार एक and the ENERGY CONSERVATION AMENDMENT ACT 2010। मतलब कि 2001 में आया था ENERGY CONSERVATION ACT, उसके बाद उसमें कुछ संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया 2010 में, तो उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। एंड इट्स इम्पोर्टेंस और इसके महत्वपूर्ण महत्व को हम लोग देखेंगे। इसके ऑर्गेनाइजेशन और सेंटर के बारे में जानेंगे जो कि स्टेट लेवल, अ, रिस्पॉन्सिबल होगा। इट्स इम्प्लीमेंटेशन क्या है, इसमें क्या-क्या संशोधन हुआ है उसको भी हम लोग देखेंगे। स्टैंडर्ड एंड लेबलिंग देखेंगे, मतलब कि मापन और लेबलिंग हम लोग यहाँ पर देखेंगे। Concept of star rating and its importance, मतलब कि किसी किसी इक्विपमेंट में आप लोग देखते हैं कि उसमें 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार होता है, तो उसका क्या महत्व होता है उसको भी हम लोग देखेंगे। Type of product available for star rating, कितने प्रोडक्ट अवेलेबल हैं स्टार रेटिंग के लिए, इसको भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे ऊर्जा प्रबंधन। ऊर्जा प्रबंधन का अर्थ अधिकतम फायदे के लिए ऊर्जा का प्रभावी ढंग से उपयोग करना होता है। जैसे टंगस्टन बल्ब के स्थान पर एलईडी लाइट का प्रयोग करने से विद्युत का बचत होता है। ऊर्जा प्रबंधन का मतलब ये है कि किस प्रकार से हम लोग, अ, ऊर्जा का बचत कर सकें। हाँ, जैसे कि हम लोग पहले क्या करते थे, टंगस्टन लाइट का उपयोग करते थे, टंगस्टन बल्ब का उपयोग करते थे, तो अभी क्या है, एलईडी आ गया है, एलईडी का फ्लैश लाइट वगैरह आ गया है, तो उसमें ऊर्जा का कम खपत होता है, जिससे कि, आ, हम लोग एनर्जी का ज़्यादा से ज़्यादा सेविंग कर सकते हैं। ऊर्जा प्रबंधन के अंतर्गत कार्यनीति निर्देशन, प्रदाय, प्रदाय नियंत्रण, खपत की जानकारी आदि आवश्यक बातें आती हैं। मतलब इसके अंतर्गत किस प्रकार के कार्य हम कार्य के नियम बना सकते हैं, निर्देशन किस प्रकार से दे सकते हैं जिससे कि एनर्जी का बचत हो, उसके बाद हम लोग देखते हैं ऊर्जा प्रबंधन का लक्ष्य, ऊर्जा की बर्बाद, बर्बादी को न्यूनतम करना, पर्यावरण के प्रभाव और परिवर्तन को न्यूनतम करना, ऊर्जा की आवश्यकता को कम करना इत्यादि के बारे में हम ऊर्जा प्रबंधन में पढ़ते हैं। ऊर्जा प्रबंधन करने के लिए एक ऊर्जा प्रबंधक की नियुक्ति किया जाता है, जिसके अंतर्गत निम्न जान, निम्न जिम्मेदारियाँ होती हैं। ऊर्जा के प्रबंधन एवं ऊर्जा लागत के लिए वार्षिक क्रियाशील योजना बनाना, ये पहला है जो हम लोग जिस आदमी को, जिस प्रबंधक की नियुक्ति करते हैं, उसमें सबसे पहला आता है कि वार्षिक क्रियाशील योजना बनाना, कि किस प्रकार से हम लोग पूरे देश में, पूरे राज्य में ऊर्जा का बचत कर सकते हैं। ऊर्जा प्रबंधन की, ऊर्जा संरक्षण की इकाइयों को स्थापित करना, ऊर्जा मूल्य को कम करने के लिए योजना बनाना, लागू करना होता है। उपकरणों की क्षमता, दक्षता की जाँच करना, किसी संस्था के कर्मचारियों को जागरूक करना, कर्मचारियों को प्रशिक्षित करना, बाजार में ऊर्जा प्रबंधन की जानकारी देना। ये प्रबंधक का जो कार्य होता है, जैसे आप लोग कॉलेज में ही देखते हैं, डायरेक्टर सर, मैनेजर सर जो काम करते हैं, सभी नीतियों को बनाना, उनको लागू करवाना। बहुत सारे, जैसे कि हमारे यहाँ तीन चार ब्रांच हैं, तो तीनों चारों ब्रांचों को किस प्रकार से मैनेज किया जाए कि कम से कम लागत में अधिक से अधिक उच्च गुणवत्ता की शिक्षा प्राप्त हो सके, इस प्रकार हम लोग ऊर्जा प्रबंधन की मैनेजमेंट करते हैं। ठीक है, ऊर्जा प्रबंधन के सिद्धांत क्या हैं, कार्य क्या है, आवश्यकता क्या है, उसको हम लोग देखते हैं। ऊर्जा का उपयोग उसकी अधिकतम ऊर्जा, ऊर्जा दक्षता, ऊर्जा क्षमता तक उपयोग करना तथा ऊर्जा का न्यूनतम मूल्य पर उपयोग करना, यह ऊर्जा प्रबंधन का मूल सिद्धांत होता है। तो ऊर्जा का उपयोग उसकी अधिकतम ऊर्जा दक्षता तक उपयोग करना, किसी भी मशीन का एकदम मैक्सिमम क्षमता और मैक्सिमम दक्षता पर उपयोग करना ही ऊर्जा प्रबंधन कहलाता है, जिससे कि वहाँ पर ऊर्जा की बचत हो सके। ऊर्जा प्रबंधन का कार्य ऊर्जा के उपयोग के प्रति लोगों को सचेत करना तथा ऊर्जा के उपयोग में ऊर्जा की खपत एवं उपयोग को नियंत्रण करना, मतलब ऊर्जा की खपत और उपयोग को नियंत्रण करना भी इसके सिद्धांत में आएगा। ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता ऊर्जा के प्रकार की जानकारी को सूचीबद्ध करना तथा तकनीकी तथा मशीनों की जानकारी लेना, ऊर्जा क्षेत्र की प्रक्रिया का अध्ययन एवं पहचान करना, ये सब बातें ऊर्जा प्रबंधन के सिद्धांत के अंतर्गत आती हैं, कार्य में आते हैं और आवश्यकता में आते हैं। ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 एक, इसको ईसी एक्ट 2001 भी कहते हैं। तो इसमें क्या क्या आता है इसको हम लोग देख लेते हैं। ऊर्जा संरक्षण पर विचार करते हुए भारत सरकार ने ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 को प्रस्तावित किया। इसका कार्य मांग एवं आपूर्ति के बीच के अंतर को कम करना, ऊर्जा की बचत के माध्यम से पर्यावरण उत्सर्जन को कम करना तथा इस बाधा को, इस प्रकार की बाधा को दूर करना होता है। अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत ऊर्जा मंत्रालय के ऊर्जा प्रबंधन केंद्र का विलय करके 1 मार्च 2002 से ऊर्जा दक्षता ब्यूरो की स्थापना की गई। ऊर्जा दक्षता, <clears throat> ऊर्जा संरक्षण में सुधार करने तथा नीतिगत कार्यक्रम का आपस में तालमेल बैठाने के लिए जिम्मेदार होगा। ये जो एक्ट है वो संरक्षण और ऊर्जा की खपत में किस प्रकार से तालमेल बैठाया जाए उसके लिए जिम्मेदार होगा। इसके कुछ अंश हैं। ऊर्जा उपयोग करने वाले संस्थाओं को ऊर्जा संरक्षण की जानकारी देना, उपभोक्ता को ऊर्जा खपत के मानदंडों एवं मानकों को निर्धारित करना, प्रत्यक्ष नामित उपभोक्ता के लिए दक्ष ऊर्जा उपयोग के लिए ऊर्जा प्रबंधकों की नियुक्ति करना, राज्य सरकार द्वारा क्षेत्रीय व स्थानीय मौसम की स्थितियों के आधार पर ऊर्जा संरक्षण भवन कोड को लागू करना का अनुरोध करना, ऐसे उपकरण जो मानक ऊर्जा खपत स्तर के नहीं हैं उनके निर्माण क्रय विक्रय पर रोक लगाना, व्यावसायिक भवनों के प्रत्यक्ष मालिकों को ऊर्जा संरक्षण भवन कोड के आदेश को मानना, यदि ऊर्जा खपत के निर्धारित मानदंडों एवं मानकों का उपयोग नहीं हो रहा है तो ऊर्जा दक्ष उपयोग और संरक्षण के लिए योजना बनाकर उसे क्रियान्वित करना। ऊर्जा संरक्षण अधिनियम की विशेषता क्या होती है? मानक तथा लेवलिंग। इसका मुख्य कार्य ऊर्जा दक्षता में सुधार करना होता है तथा उपभोक्ता को ऊर्जा दक्ष उपकरणों के उपयोग के लिए प्रेरित करना होता है। नामित उपभोक्ता क्या होते हैं? अधिनियम की अधिसूची ऐसे नामित उपभोक्ता की सूची प्रदान करेगी जो मूल रूप से गहन उद्योगों, रेलवे परिवहन ट्रस्ट, पोर्ट ट्रस्ट, विद्युत स्टेशन, ट्रांसमिशन एवं वितरण कंपनियों आदि को कवर करते हैं। उपभोक्ता केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित ऊर्जा खपत मानदंडों का पालन करेंगे। ऊर्जा प्रबंधकों का प्रमाणीकरण क्या है? नीतिगत विश्लेषण, परियोजना प्रबंधन, वित्त पोषण एवं ऊर्जा दक्षता परियोजना के कार्यान्वयन में विशेषज्ञता के साथ पेशेवर योग्य ऊर्जा प्रबंधकों का एक पैनल कार्य करेगा, जिसे बी डबल ई का कार्य ट्रेनिंग करना तथा ऊर्जा प्रबंधकों के प्रमाणीकरण के लिए राष्ट्रीय स्तर पर परीक्षा का आयोजन कराना होता है। ऊर्जा संरक्षण भवन कोड, ऊर्जा संरक्षण भवन कोड से संबंधित नियम को अधिसूचित किए जाने के बाद वाणिज्यिक वाहनों भवनों के लिए संबंधित राज्यों द्वारा स्थानीय जलवायु परिस्थितियों की घोषणा की जाएगी तथा यह निर्धारित किया जाएगा कि इमारतों में कलेक्टेड लोड, कनेक्टेड लोड पाँच सौ किलोवाट तथा इससे अधिक होने पर इसे व्यावसायिक उद्देश्य के लिए उपयोग माना जाएगा। केंद्रीय ऊर्जा संरक्षण निधि, ऊर्जा दक्षता सेवाओं जैसे कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए बड़े पैमाने पर ऊर्जा सेवा वितरण तंत्र विकसित करने के लिए केंद्र में निधि की स्थापना की जाएगी, जिसका कार्य कुशल उपकरणों की पैठ बढ़ाने के लिए R and D, research and development की स्थापना करें तथा विकास को बढ़ावा देने के लिए लोगों की जानकारी को बढ़ाएँ। जुर्माना, प्रत्येक अपराध के लिए जुर्माना वित्तीय रूप में देय होगा, अर्थात प्रत्येक अपराध के लिए दस हज़ार व प्रत्येक दिन एक हज़ार रुपये देय होगा अगर इस नियम का पालन आप नहीं करते हैं। इसी एक्ट 2001, इसमें स्टैंडर्ड एवं लेबलिंग आता है, मानक तथा लेबलिंग आता है। इसमें हम लोग देख लेते हैं क्या क्या है। मानक तथा लेबलिंग के लिए B double E, B double E का पूरा नाम होता है ऊर्जा ऊर्जा दक्षता bureau, bureau of energy efficient द्वारा स्टे स्टार रेटिंग योजना को मई 2006 को लागू किया गया। यह योजना फिलहाल निम्न उपकरणों पर लागू की गई है: एसी, पंखे, TV, computer, refrigerator, transformer, motor, washing machine, generator set, water pump, water heater. Star rating का मतलब किसी भी उपकरण की ऊर्जा दक्षता से है। यह एक पाँच बिंदु का पैमाना होता है। अगर किसी उपकरण की रेटिंग अधिक है तो इसका मतलब वह उपकरण अधिक ऊर्जा बचत करेगी। यदि स्टार रेटिंग कम है तो इसका मतलब वह उपकरण कम ऊर्जा की बचत करेगी। बी डबल ई के द्वारा स्टार रेटिंग उन उपकरणों को दी जाती है जो घरों में अधिक ऊर्जा खपत करते हैं। एक जनवरी 2018 से भारत में बनने व बिकने वाले एसी के लिए नई स्टार रेटिंग प्रणाली की शुरुआत की है, जिसे भारतीय मौसमी ऊर्जा दक्षता अनुपात कहते हैं। यह कूलिंग के लिए ऊर्जा दक्षता को बताता है। भारतीय ऊर्जा दक्षता अनुपात के अनुसार एसी का स्टार रेटिंग 3.1 से कम नहीं होना चाहिए। अगर इससे कम हुआ तो उसे भारत में ना तो खरीद सकते हैं और ना तो बेच सकते हैं। ये रहा आपका दूसरा चैप्टर जिसका नाम है ENERGY CONSERVATION ACT। इसमें हम लोगों ने मैनेजमेंट को भी समझा है, देखा है।
और आप लोग इसका नोट्स बनाइए और प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करिए। अगर कोई दिक्कत होता है तो मुझे बताइए, कमेंट करिए, फ़ोन करिए, जो भी आपके पास उपलब्ध है मैसेज करिए। तो आगे से हम लोग तीसरा चैप्टर पढ़ेंगे। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।